हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे Ramchand's character from the novel the sari shop. Ramchand का कैरेक्टर जो है वो इस नॉवेल में बहुत ही मायने रखता है क्योंकि वो प्रोलेटेरिएट क्लास को रिप्रेजेंट करता है। प्रोलेटेरिएट क्लास जिसे हम वर्किंग क्लास भी कह सकते हैं। इस नॉवेल में कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थीम है स्ट्रगल बिटवीन द क्लासेस, जिसमें कि प्रोलेटेरियस प्रोलेटेरिएट वर्सेस कैपिटलिस्ट क्लास या हम ऑपरेस्ड वर्सेस ऑपरेसर कह सकते हैं। तो इसमें ये जो रामचंद का कैरेक्टर है, रामचंद और कमला, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स है क्योंकि वो प्रोलेटेरिएट क्लास को रिप्रेजेंट करते हैं। तो नॉवेल की शुरुआत ही रामचंद के नरेशन से होती है। तो हम डिस्कस करते हैं आज रामचंद का कैरेक्टर, जिसमें आप ये कैरेक्टरिस्टिक्स लिख सकते हो अगर आपको character Analysis लिखना है तो। सबसे पहला तो है कि अनफॉर्चुनेट। रामचंद जो है वो एक अनफॉर्चुनेट पर्सन है। जब उसकी उम्र महज छः साल होती है तो उसके पेरेंट्स की एक एक्सीडेंट में डेथ हो जाती है, वो अनाथ हो जाता है, ही इज़ ऑर्फन। और उसके अंकल और उसकी आंटी जो है उसे चीट करते हैं। उसकी जो प्रॉपर्टी होती है, एक छोटी सी शॉप होती है, उसे वो हथियार लेते हैं चीटिंग करके, जिसके बारे में रामचंद को पता तक नहीं होता है। उसकी माँ की ज्वेलरी उसकी आंटी ले लेती है और उसके पास में कुछ नहीं बचता है। जब वो थोड़ा बड़ा होता है तो उसके अंकल जो है उसे सेवक सारी हाउस नाम के शॉप में जो है वो जॉब दिलवा देते हैं और उसके बाद में वो एक रेंट पर एक रूम लेकर बहुत ही लो टाइप लाइफ जो जीते रहता है, बहुत ही मामूली सा एवरेज लाइफ वो जीते रहता है। He is never happy in his life, nor with his job, nor with the house और the room where he staying, nor with the circle where he is spending most of his time. जिस तरीके के सर्कल में वो रहता है उससे भी वो खुश नहीं रहता है। उसका सपना होता है कि वो पढ़े लिखे जैसे कि उसके पिता चाहते थे, लेकिन वो पूरा नहीं हो पाता है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो उसकी, जो उसके सपने हैं, जो भी उसका एक्सपेक्टेशंस है, वो रियलिटी में टर्न नहीं हो पाता है ड्यू टू सर्कमस्टेंसेस। दूसरा कैरेक्टरिस्टिक्स हम ये लिख सकते हैं कि he is a sensitive character. Sensitive इसलिए क्योंकि रामचंद जो है उसको जब महाजन से डांट पड़ती है तो वो बहुत डरता भी है और डांट पड़ने के बाद में वो सहम सा जाता है। जबकि उसी शॉप में शॉप में जॉब करने वाला हरी जो है वो एक कान से उसकी डांट को सुनता है और दूसरी कान से छोड़ देता है। पूरे नॉवेल में कमला के साथ में जो ट्रेजेडी होती है उसके बारे में उसके हस्बैंड चंद्र को भी इतना फील नहीं होता जितना रामचंद को फील होता है जब वो कमला के बारे में जानता है। वो इसकी हेल्प भी करना चाहता है और इसकी वो कोशिश भी करता है। तो he is very sensitive whatever is happening around him. तीसरा हम लिख सकते हैं disconnected with the world. Ramchand जिस माहौल में रहता है, जिस शॉप में वो जॉब करता है, वहाँ के लोगों से उसके जहाँ जिस कमरे में वो रहता है वहाँ के आसपास के लोगों से, जिन लोगों के साथ में बैठ के वो लखन ढाबा पे खाना खाता है, वही सारे शॉप में कि उसके असिस्टेंट वर्कर्स, उनके साथ में वो कनेक्टेड फील नहीं करता है। उसके आसपास की जितनी भी दुनिया है, जितने भी लोग हैं, उनके साथ में वो कनेक्टेड फील नहीं कर पाता है और वो लॉस्ट रहता है उसके पेरेंट्स की डेथ के बाद में। इसकी बहुत बड़ी वजह है कि शायद उसे वो शौक लगता है कि उसके पेरेंट्स जो वो अचानक से चले जाते हैं। तो ही इज़ ऑलवेज डिसकनेक्टेड. उसके पेरेंट्स जाने के बाद में वो उसके ग्रैंड पेरेंट्स या किसी से भी ये नहीं पूछता कि उसकी माँ या उसके पिता कहाँ हैं या वो कब आने वाले हैं। तो वो एक डिसकनेक्टिविटी फील करने लगता है दुनिया से और अपने ही आप में जो है खो जाता है। वो अकेले ही समय बिताता है जब भी वो अपने ग्रैंड मदर के यहाँ जाता है नदी किनारे बैठकर, उसके कोई खासे दोस्त भी नहीं होते। चौथा कैरेक्टरिस्टिक्स हम लिख सकते हैं कि वो मीक पर्सनालिटी, मीक मतलब क्वाइट है, जेंटल है, उसमें इतनी सेंसिटिविटी है कि वो फील कर सके जो उसके आसपास हो रहा है। कमला के बारे में जब शॉप में के बाकी लोग गॉसिप करते हैं, उसे दोषी देते हैं कि उसने ड्रिंक नहीं करना चाहिए, उसने चंदर अगर ऐसी वाइफ को पीटता है तो कोई गलत नहीं है। उस टाइम पर एक रामचंद ही ऐसा कैरेक्टर होता है जो समझ पाता है कि कमला जैसी भी थी, वो अल्कोहलिक थी या जो कुछ भी हुआ उसकी वजह थी उसकी हालात, सर्कमस्टेंसेस की वजह से वो जो है कमला जो है वो ऐसी हो जाती है। ये रियलिटी सिर्फ रामचंद देख पाता है, वो कमला की सिचुएशन से अपने आप को कनेक्ट कर पाता है। जब कभी भी महाजन से उसे डांट पड़ने वाली होती है या वो शॉप में जाने के लिए लेट हो जाता है या जब वो कपूर फैमिली के यहाँ जाता है तो ऑलवेज़ जो है वो एक तरीके के टेंशन में रहता है। तो कहीं ना कहीं एक डर उसके दिल में हमेशा होता है। कोई अगर वीआईपी कस्टमर्स आ जाए, जैसे कि मिसेस संधू या मिसेस गुप्ता जब शॉपिंग करने के लिए आते हैं या जब मिसेस सचदेव आती है मिसेस भंडारी के साथ में, तो इन कस्टमर्स को हैंडल करते वक्त उसे टेंशन फील होता है क्योंकि वो मीक है, कहीं ना कहीं उसमें डर होता है हमेशा, वो कॉन्फिडेंटली अपने आप को प्रेजेंट नहीं कर पाता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि उसे ये लगता है कि जो अंग्रेज़ी बोल पाते हैं वो लोग जो है वो इनसे बड़े हैं या उनके सामने ये थोड़ा सा लो कॉन्फिडेंट फील करता है या ओपनली वो किसी से भी बात नहीं कर पाता है because he he has a meek personality. Fifth character हम ये लिख सकते हैं कि he is the prime example of oppressed society कि जो नॉवल में जितने भी कैरेक्टर्स है उसमें से दो जो है वो मेनली रिप्रेजेंट करते हैं इस स्ट्रगल को, एक तो है कमला और दूसरा है रामचंद। उसमें रामचंद जो है वो वीक पर्सनालिटी है, बहुत ज़्यादा ऑपरेस्ड हमें दिखाई देता है। कमला के साथ में जब इनजस्टिस होता है तो वो उसके खिलाफ आवाज़ उठाती है और उसके साथ में जो कुछ भी होता है वो टॉलरेट भी करती है। लेकिन जब रामचंद को इस बारे में पता चलता है तो वो जो कुछ भी स्टेप्स उठाता है वो बहुत ही वीक होते हैं, मतलब स्ट्रॉन्ग डिसीजंस वो नहीं ले पाता कमला की हेल्प के लिए। वो सिर्फ मिसेस सचदेव से बात करता है और उसके बाद में जब गॉसिप चल रहा होता है दुकान में, तो जैसे कमला ने गुप्ता और कपूर फैमिली के खिलाफ आवाज़ उठाई थी, तो कमला की जो कुछ भी ट्रेजेडी थी उसे जब रामचंद बहुत डीपली फील करता है, जब शॉप में उसके बारे में गॉसिप चलता है, कमला को दोष दिया जाता है उसके अल्कोहलिक होने के लिए, या राम या चंद्र उसे पीटता है तो वो सही है, इस बारे में जब गॉसिप की जाती है तो रामचंद को बहुत बुरा लगता है और वो महाजन और गोकुल को या हरि को जो है वो बोल भी देता है कि वो जो कुछ भी गॉसिप कर रहे हैं वो गलत है और उन्होंने ऐसा नहीं करना चाहिए। तो वो हार्शली रिएक्ट करता है इवन महाजन के सामने, जिसके सामने उसकी ज़ुबान भी तक नहीं खुलती है। लेकिन ये हीट ऑफ द मोमेंट होता है जब वो वापस अपने रूम पे जाता है, लगभग बारह दिनों तक वो है अपने घर से बाहर नहीं निकलता है, रूम से बाहर नहीं निकलता है, and is lost in his own tragic feelings. लेकिन जब वो वापस आता है और महाजन से सॉरी कहता है तो ये रिप्रेजेंट करता है उसके कैरेक्टर, उसके पर्सनालिटी में का वीकनेस। उसका ये स्टेप ये बताता है कि वो कैपिटलिस्ट सोसाइटी के सामने हार चुका है। मिसेस सचदेव से जब वो बात करता है तो मिसेस सचदेव जो है वो उसे फटकार देती है कि वो कमला की स्टोरी से शेयर करने की कैसे डेयरिंग कर सकता है। लेकिन मिसेस सचदेव से हेल्प मांगने के बाद में जब उसे हेल्प नहीं मिलती तो वो कोई और कोशिश नहीं करता, वहीं रुक जाता है। तो अगर oppressed, the most oppressed example हमें अगर इस नॉवल में कोई दिखाई देता है तो वो है रामचंद। भले ही ट्रेजेडी सबसे ज़्यादा कमला के साथ में होती है, बट वो अपनी आवाज़ उठाती है। She she had she has a strong personality जो रामचंद के पास में नहीं है। तो इस तरीके से ये शॉर्ट रामचंद का character Analysis मैंने डिस्कस किया, क्योंकि कुछ स्टूडेंट का जो रिक्वेस्ट आ रहा था बार बार regarding the notes of the sari shop. बहुत जल्द मैं इसकी पीडीएफ नोट्स जो है वो अपलोड कर दूँगी टेलीग्राम पे और यूट्यूब पे डिस्कस भी करूँगी। लेकिन टिल देन आपके एग्जाम में अगर ये हेल्पफुल होता है तो don't forget to subscribe to the channel and hit the like button.